हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। मैं आज DAPऔरNPK फर्टिलाइज़र के बारे में बात करूँगी, इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक के बारे में भी बात करूँगी। तो आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, जो नहीं सब्सक्राइब किया वो सब्सक्राइब करें और कमेंट करें। कमेंट करके बताएँ कि आपको वीडियो कैसा लगा। और इस वीडियो को जो है देखने से पहले मैं यही कहूँगी कि आप अपने जो भी बहुत से लोग कहते हैं कि आप बोलते हो कभी डीएपी डालो, कभी बोलते हो एनपीके डालो, तो हमें कब डीएपी और कब एनपीके डालना है यह आप, आप हमें बताइए। ऐसा बहुत से लोग मुझसे कह रहे थे, तो मैंने सोचा कि आज ये वीडियो मैं बनाती हूँ। तो सबसे पहले देखिए, हमारे प्लांट्स में चार चीज़ें होती हैं। सबसे पहले होती हैं कि रूट्स होती हैं, फिर स्टेम होती है जो सबसे बीच की ब्रांच होती है वो स्टेम होती है, लीव्स होती हैं और ब्रांचेस होती हैं और फ्लावर्स होते हैं। तो इन सब की रिक्वायरमेंट्स यानी ज़रूरतें अलग-अलग होती हैं। फ्लावर्स की ज़रूरत अलग पोषण की पाने की होती है, फूड की होती है, और, और स्टेम्स की और रूट्स की, ये सब की प्लांट्स की ग्रोथ की ए, अलग से पोषण की ज़रूरत होती है। तो हमें इन दोनों ही को पोषण देने के लिए अलग-अलग फर्टिलाइज़र देना पड़ेगा और कब, क्यों, कैसे, किस तरह से देना है ये भी मैं बताऊंगी। तो आप पूरा वीडियो देखिए जिससे कि आपको पता लगे कि इसमें कब, क्यों, कैसे एनपीके देना और डीएपी देना है और जो है किस तरह से देना है। और बीच-बीच में मैं छोटे-छोटे टिप्स भी बताऊंगी, तो आप पूरा वीडियो देखिएगा और लाइक करिएगा ज़रूर से। आप लोग लाइक करते तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो देखिए, ये बर्ड्स हैं, फ्लावर्स हैं और ये स्टेम्स में। तो हमें सबसे पहले डीएपी की बात करूंगी, मैं अपना वीडियो शुरू करती हूँ, डीएपी की बात करूँगी। तो डीएपी यानी डाई अमोनियम फास्फेट, तो ये जो है क्या करता है, इसमें नाइट्रोजन होता है डीएपी में 18%, फास्फोरस होता है 20%, ऑक्सीजन होता है। तो ये सारे जो होते हैं वो प्लांट की ग्रोथ के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं। प्लांट की स्टेम्स को मजबूत करते हैं, उसके रूट्स को मजबूत करते हैं। ये है डीएपी, छोटी-छोटी वाइट गोली। ये रेड कलर की भी आती है, ब्लैक कलर की भी आती है, लेकिन ये वाइट वाली बताते हैं कि ज़्यादा अच्छी है। शॉप वाले ने बताया कि ये वाइट वाली ज़्यादा अच्छी है, तो मैं भी यही लेके आई हूँ। तो ये डीएपी जो है हमें यूज़ करना हमारे फर प्लांट्स के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी प्ला फर्टिलाइज़र है। और डीएपी देने का एक टाइम होता है, जैसे कि हम मॉर्निंग में इसे या तो एकदम मॉर्निंग में पाँच बजे दें या फिर शाम को। वैसे किसी भी फर्टिलाइज़र को हमें जो है रात को ही देना चाहिए, शाम के टाइम देना चाहिए पाँच बजे। और सर्दियों में वैसे आप कभी भी दे सकते हैं फर्टिलाइज़र, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि कुहासा और ओस वगैरह ज़्यादा पड़ती है तो हमारे ये जो फर्टिलाइज़र है वो प्लांट्स को गर्म नहीं करते हैं, मिट्टी को गर्म नहीं करते, ख़राब नहीं करते हैं। इसलिए सर्दियों में तो आप फिर भी दे सकते हैं दिन में सात बजे, आठ बजे, दस बजे, नौ बजे, लेकिन गर्मियों में आप शाम को ही दीजिए फर्टिलाइज़र। सबसे पहला रूल तो फर्टिलाइज़र देने का यही है, कोई भी खाद देने का टाइम यही है। और देखिए दूसरा ये है कि बड़ा गमला है तो हम उसमें हम जैसे आठ से लेके बारह पंद्रह इंच तक के गमले में हम पंद्रह गोली डाल सकते हैं। यही है डीएपी देने का। ये अपराजिता का प्लांट है, इसे ग्रोथ की ज़रूरत है तो इसमें डीएपी की ज़रूरत है इसको। ये लिलियाँ, लिली प्लांट, वाटर लिली, ये अभी इसकी अंदर जड़ें हैं। तो छोटे बड़े गमले में आठ से बारह इंच के गमले में दस गोलियाँ से पंद्रह गोली तक डाल सकते हैं, लेकिन छोटे जितना छोटा पॉट होगा उतना कम हम डालेंगे। चार इंच के पॉट में हम सिर्फ चार ही गोली डालेंगे और हमें पानी नहीं देना है, हमें पोषण देना है। पोषण देना है यानी भोजन देना है, फूड देना है अपने प्लांट को। इसलिए एक गमले में डालने के का तरीका ये है कि अगर पॉट के हिसाब से हमने गोली दी ली है, छोटा पॉट है तो चार गोली ली, और अगर आठ से बारह इंच के बीच का गमला है तो हमने दस से पंद्रह इंच गोलियाँ ले ली हैं और उसे पानी में घोल लिया और किनारे किनारे ही डालेंगे, रूट्स रूट्स में नहीं डालेंगे, रूट्स के पास नहीं डालेंगे। देखिए एक हाथ से वीडियो बनाने में और ये करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम मुझे होती है, लेकिन कोई बात नहीं, मैं आपके लिए अच्छे वीडियो लाने की कोशिश करती हूँ कि मैं सब कुछ अच्छे से करके बता सकूँ, सिर्फ ओरल मतलब ना बताऊँ, आपको करके प्रैक्टिकली दिखा दूँ कि कैसे बनाना है और कैसे डालना है। अब ये देखिए ये प्लांट मेरा है, ये बीज से लगाया हुआ है। बीज से यानी फूल, घर का ही फूल था, पूजा का फूल सूख गया था, उसे मैंने गमले में डाला था। और ये जो है ये मेरा दो महीना पुराना प्लांट है। और अब इसकी देखिए मैं ऊपर से पिंचिंग करी हूँ, तो इसमें ऊपर आप ध्यान से देखिए, इसमें पिंचिंग की हूँ तो इसमें इसमें अलग-अलग ब्रांचेज निकल के कई आ चुकी हैं, जबकि ये पाँच इंच दस से सात इंच का ही ये प्लांट है। तो पाँच इंच के बाद से प्लांट की पिंचिंग स्टार्ट कर देते हैं। तो उस समय हमें कौन सी खाद डालनी चाहिए, डीएपी, यानी कि इसे जो है इसकी लीव्स को, स्टेम्स को जब हमें मजबूत करना है, स्ट्रांग करना है, इसको खड़ा करना है, जब ये फूलों के भार को और ब्रांचेस के भार को ये उठा सके, इसलिए हमें डीएपी देना है। तो डीएपी किसी भी प्लांट के लिए, नए प्लांट के लिए तो बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त फर्टिलाइज़र है, इसे ज़रूर देना चाहिए। पिंचिंग के टाइम में देने से इस प्लांट की ग्रोथ बढ़ती है, ब्रांचेज स्ट्रांग होती हैं, रूट्स स्ट्रांग होती है और जो स्टेम है वो बहुत ही स्ट्रांग हो जाती है। अब जैसे ये सारे प्लांट हैं, मैंने अभी अभी लिया है, ये शॉपिंग की है इसकी प्लांट्स की, तो ये जो है विंटर्स के प्लांट है तो विंटर में फ्लावर भी चाहिए और आ, हमें फ्लावर भी चाहिए और स्टेम भी मज़बूत हो और उसकी ग्रोथ भी हो तो हमें कौन सा खाद देना चाहिए? तो देखिए अभी मैंने इसे रिपोर्ट नहीं किया है इसे अभी रिपोर्ट करने का टाइम है तो हमें इस समय इसको डीएपी देना है। अभी हम इस ग्रो बैग में कोई भी फर्टिलाइज़र नहीं देंगे बहुत होगा तो मैं दूसरा अगला फर्टिलाइज़र जो बताऊँगी वो देंगे लेकिन डीएपी अभी ग्रो बैग में नहीं देंगे। जब हम रिपोर्ट करेंगे तब हम डीएपी अपनी सॉइल में पॉटिंग मिक्स में डालेंगे। तो और तब उसको रिपोर्ट कर देंगे। उस समय उसे प्लांट की ग्रोथ की ज़रूरत है। और अब बात करते हैं प्लांट की ग्रोथ के बाद हमें जब फ्लावर चाहिए तो कौन सा देंगे? तो N P K N P K nineteen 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 एक बहुत ही बैलेंस डाइट है हमारी, हम हमारे प्लांट्स के लिए। क्योंकि इस, इसमें जो है नाइट्रोजन, पोटेशियम और फास्फोरस तीनों ही बहुत ही इक्वल मात्रा में बहुत ही अच्छे से रहते हैं, बराबर मात्रा में रहते हैं, जो कि ये नाइट्रोजन लीव्स की ग्रोथ के लिए ज़रूरी है, फ्लावर के लिए पोटेशियम ज़रूरत है और रूट्स की ग्रोथ के लिए, स्ट्रांग होने के लिए फास्फोरस की ज़रूरत होती है, ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है। तो ये सब कुछ एनपीके में होता है। एनपीके भी बहुत कई तरह के आते हैं, जो कि किसी में दो ही होता है, नाइट्रोजन पोटेशियम होता है और किसी में पोटेशियम फास्फोरस होता है। लेकिन 19 19 19 N P K nineteen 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 और N P K twenty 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 में सारे जो है बैलेंस होता है सभी डाइट का, यानी कि नाइट्रोजन, पोटेशियम और फास्फोरस तीनों ही बराबर मात्रा में बहुत अच्छी तरह से मिले होते हैं और ये तीनों ही प्लांट के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, स्टेम के लिए भी और स्टेम की ग्रोथ को मजबूत करता है इस और लीव्स और फ्लावर के लिए, बर्ड्स के लिए, यानी कलियों को बड़ा होने के लिए, कल, कलियों के फूलों की साइज के लिए, कलियों के बड़ा होने के लिए और कलियों की ग्रोथ के लिए और फ्लावर्स की क्वांटिटी और क्वालिटी के लिए एनपीके की यानी नाइट्रोजन, पोटेशियम और फास्फोरस तीनों की आवश्यकता पड़ती है, तभी जाके फूल की साइज और क्वालिटी बहुत अच्छी होती है। आप मेरे फूलों की साइज देख सकते हैं। मैं इसमें पंद्रह दिन में एक बार डीएपी डालती हूँ और पंद्रह दिन में एनपीके डालती हूँ, जिससे कि ग्रोथ भी अच्छी होती है और प्लांट इतने सारे स्टेम्स को, स्टेम जो है इतने सारी ब्रांचेस को, फ्लावर्स को बहुत अच्छी तरह से उसके बोझ को, फ्लावर्स के बोझ को उठा सकता है। डीएपी जो है रीढ़ की हड्डी का काम करता है, तो एनपीके इसको पोषण देता है, फूड देता है, क्वालिटी देता है, क्वांटिटी देता है। तो और एनपीके जो है एक ऐसा खाद है जो कि इसकी, इसको फंगिसाइड का भी काम करता है, वो कीड़े मकोड़ों को भी दूर रखता है। तो हमें इसे यूज़ कैसे करना है, सबसे सवाल ये आता है कि ज़्यादा देंगे तो भी नुकसान करेगा, कम देंगे तो भी नुकसान करेगा, तो भी बहुत फ़ायदा नहीं होगा। और विंटर फ्लावर्स में एनपीके की ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है क्योंकि विंटर में सारे फ्लावर प्लांट्स फ्लावरिंग प्लांट होते हैं, गजानिया है और या आपके पिटोनिया है, बिगोनिया है, सभी प्लांट्स जो हैं फ्लावर्स वाले होते हैं, मैरीगोल्ड है और डहेलिया है, सभी बहुत सारे प्लांट्स हैं, मतलब फ्लावर प्लांट है। तो उसमें जो है आधा चम्मच एक लीटर पानी में आधा चम्मच डाल देंगे और स्प्रे कर देंगे सारे प्लांट्स के ऊपर। और इस तरह से स्प्रे करेंगे तो कीड़े मकोड़े भी नहीं लगते हैं, फंगिसाइड का काम करता है। और ये जो है देखिए घोल के इसके रूट्स में डालेंगे तो ये फटाफट इसकी ग्रोथ को और क्वांटिटी को फूलों की बढ़ाएगा, साइज को बड़ा करेगा और क्वांटिटी भी बढ़ाएगा और बर्ड्स को भी बहुत हेल्दी बनाएगा। तो इस तरह से आधा चम्मच को एक लीटर पानी में घोल के हमें दस गमले में डालना है। दस गमले में इसलिए डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा डालना है क्योंकि हमें फूड देना है, पानी नहीं देना है। तो इसे फूड देना है ताकि जड़ों में जाके समा जाए, रूट्स ऑब्जर्व कर ले, इसको एब्जॉर्ब कर ले। तो इस तरह से हमारे जो ये है नए प्लांट, इसमें भी जब तक हम रिपोर्ट नहीं कर रहे हैं इसमें एनपीके दे सकते हैं, लेकिन डीएपी इसमें नहीं दे सकते हैं। तो इस तरह से अपने प्लांट्स को जो है हेल्दी बनाने के लिए उनको फूड दीजिए। जैसे हमें अपने शरीर में खाने की ज़रूरत समय समय पर अलग अलग तरीके की, कभी ड्राई फ्रूट्स, कभी फल, कभी जूस, कभी दवा की ज़रूरत होती है, ऐसे ही हमें अपने प्लांट्स को भी देना चाहिए। और सबसे बड़ी बात यह है कि इन सब के लिए साथ साथ ये भी करना चाहिए कि इसमें जो फ्लावर सूख जाएं उसे हमें तोड़ते रहना चाहिए। देखिए ये प्लांट सूखने का इंतज़ार मत करिए फ्लावर के, ये जब हल्का सा आपको ढीला ढाला लगे, मुरझाने जैसा लगने वाला रहे, तभी तोड़ लीजिए। और कैंची से तोड़िए, उंगली से मेरी तरह मत तोड़िए। उंगली से तोड़ने पे प्लांट्स जो है सॉफ्ट में चले जाते हैं। तो क्योंकि आजकल बहुत सेंसिटिव टाइम चल रहा होता है, कोहरा कोहरा पड़ रहा होता है और बहुत जल्दी प्लांट ख़राब होते हैं, तो इसलिए कैंची से ही काटिए। और ये देखिए ये प्लांट मेरा इसमें फ्लावरिंग, ये देखिए ये छोटा है तो लेकिन ख़राब हो रहा है, तो मैं इसे अभी ही तोड़ दूंगी, इसे बड़े होने का इंतज़ार नहीं करूंगी। और मैं देख रही हूँ इसका ये जो है इसका ढीला पड़ रहा है तो मैंने इसे तोड़ दिया है। और मेरे वीडियो को लाइक करिए ज़रूर से, ताकि मुझे सपोर्ट मिल सके, मुझे बहुत अच्छा लगेगा आपके लाइक करने से, कमेंट करने से। और आप सब्सक्राइब करेंगे तो मेरा, मैं बहुत ज़्यादा मेरा मनोबल बढ़ेगा कि मैं और भी अच्छे वीडियो ला सकूं, आपके लिए मेहनत करके बना सकूं, जानकारी ला सकूं। और ये देखिए ये डेड हो चुका था, ऊपर से मैंने काट दिया था जो पिछले वीडियो में दिखाया था मैंने। अब इसमें ग्रोथ इसकी अच्छी हो रही है, फिर से ये इसकी ग्रोथ हो गई। अदरवाइज़ अगर मैं उसको केयर नहीं करती तो वो पूरा प्लांट ख़त्म हो जाता, ग्रोथ नहीं होती। अब ये देखिए ये प्लांट देखने में बहुत अच्छा लग रहा है फूल, लेकिन ये बहुत ढीला हो चुका है, नीचे से इसकी इसका सूखना स्टार्ट हो चुका है। तो मैं इस तरह से पहले ही तोड़ दूँगी और इसमें अभी ये चाहूँ तो दस दिन और चल जाएगा, लेकिन नहीं चलाऊँगी, नहीं तो पूरे और जो बर्ड्स हैं वो बर्ड्स बढ़ नहीं पाएँगी, सूख जाएँगी और कलियाँ सूखने लगेंगी और जो प्लांट मेरे जो थोड़े खिल रहे हैं फूल वो पूरे नहीं खिल पाएँगे। और ये देखिए, इसलिए जो है हमें फूलों को पहले ही तोड़ लेना चाहिए। और ये देखिए ऊपर से डेड हो रहा है तो इसको हमें कैंची से काट दे देना चाहिए, नहीं तो पूरा प्लांट ख़राब हो जाएगा, आपकी पूरी मेहनत ख़राब हो जाएगी। ये सितंबर का लगाया हुआ प्लांट है और अब जनवरी चल रहा है। मैं चाहती हूँ ये फरवरी तक चल जाए, ये क्योंकि मेरे यहाँ धूप नहीं आती है तो मैं पिटोनिया अभी लगाना नहीं चाहती हूँ। मैं पूरे धूप में पिटोनिया लगाऊंगी। मेरे यहाँ फरवरी में थोड़ी धूप यहाँ अच्छी आने लगेगी, तब मैं पिटोनिया लगाऊंगी। तब तक इस प्लांट की मैं और केयर करूँगी, ये और चल जाए एक महीने और मेरे साथ रह सके। तो इस तरह से जो है मैंने एन पी को के को घोल करके और इस तरह से डाल दिया है। अब 10-12 गमले में ऐसे थोड़ा-थोड़ा करके डाल दूँगी ताकि रूट्स में ये जाके इसकी एब्जॉर्ब कर ले, ये इसको फूड मिल सके, एब्जॉर्ब कर ले सारे एन पी के खाद को, फर्टिलाइज़र को। इसलिए थोड़ा-थोड़ा 10-12 गमलों में एक लीटर पानी ही ले करके आधा चम्मच एन पी के डाल करके 10-12 गमलों में मैंने थोड़ा-थोड़ा डाल दिया है, क्योंकि हमें इसे पानी।